दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दिपावली की रात और धंतेरस की रात आप किस तरीके से जाडू की मदद से मातारानी को प्रस्ण कर सकते हैं। दोस्तो जाडू हर किसी के घर में होती है लेकिन क्या आपको पता है कि जाडू को सीधे तोर से लक्षमी मा से जोड कर देखा जाता है। ये प्रियोग जरूर करें। आइए जानते हैं इसके बारे में जाडू को जो है वो मा लक्षमी जी का प्रतीक माना जाता है। दरिदता वे गरीबी रूपी परिशानी को घर से बाहर निकाल देती है ये जाडू और जीवन से भी भगा देती है। जाडू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रियोग हैं। आज हम आपको एक ऐसा खास बात बताएंगे जो जीवन की तमाम परिशानियों से आपको मुक्ती दिला सकता है। जाडू को मा लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्ता के लिए कई तरहिके के हम प्रियोग करते हैं। जाडू धंतेरस के दिल लेकर आएं और फिर आप मा लक्ष्मी जी का स्वरूप मान कर इसकी पूजा अरादना करें या फिर इसके नीचे रात सोने से पहले एक ऐसी चीज दबा दें तो आपके जीवन के सारे कष्ट दूर होंगे। खास कर मा लक्ष्मी जी स्थिर वास करेगी और मा लक्ष्मी की कृपा सदैव बरसेगी। अगर हम जोतिश की मानें तो जाडू का महत्व सबसे जादा ये होता है कि ये बिमारियों को दूर करने वाली है। कभी भी जाडू को आप इस दिन सुर्यास्त के बाद धंतेरस के दिन ना लगाएं। माननेता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी रुष्ट जाती है और दूसरी तरफ सुर्यास्त होने के बाद जाडू तो क्या पोचा भी नहीं लगाना चाहिए। बहुत जरूरी हो तब जाडू लगाएं पर कुड़ा बाहर ना फैके। पहले एक छोटी सी चीज रख दें जाडू के नीचे चुपके से दबा दें। और अगर इस धंतेरस आप ये नहीं कर पाएं तो कोई बात नहीं आप ये उपाय दिवाली की राद जरूर करें। फिर देखें कि कैसे लाब होता है जीवन में। आप माने या ना माने हमेशा एक ही बात याद रखिएगा कि जो जाडू आप जब लगाएं तो इधर उधर कचरा मत फैके। एक जगह पर कचरा इकठा करें और फिर फेक दें घर से बाहर या डस्टमिन में। और दोस्तों वैसे तो ये बात आप सब जानते हैं कि शाम के समय जाडू नहीं लगानी चाहिए लेकिन अगर जैसे मान लीजिये बहुत जरूरी हो गया था इसलिए आपको रात में लगाना पड़ेगा जाडू तो उसके लिए आप क्या करें कि कोई डस्टिंग का खराब कपड़ा लें या फिर सूखा पोचा लें और कचरे को उससे समेट कर दिवार के किनारे या फिर घर के किसी कोने में कर दें लेकिन जाडू मारने की भूल बिलकुल भी ना करें और जो कचरा इकठा हुआ है उसे आप बाहर मत फैकिएगा रात को कभी भी उसे इकठा कर ले और अगले दिन सुबा होने के बाद ही उसे बाहर फैकना चाहिए वरना घर में जो आपका धन आता है उसके आगमन पर प्रभाव पड़ता है आर्थिक परेशानी से आपको गुजरना पड़ सकता है इसलिए जाडू को जहां तहां भी ऐसे ही ना रखें इसकी कोई निर्धारी जगह बनाए और ध्यान रखें कि इसी जगह पर आपको जाडू को डेली रखना है और वो जगह भी ऐसी होनी चाहिए कि किसी की नजर वहां ना पड़े और रात के समय ना लगाएं और फिर भी अगर आपने लगा दिया है जाडू रात में तो कचरे को बाहर ना फैके या इधर उधर ना फैके इससे आर्थिक परेशानिय भढ़ती है और जाडू अगर आपने सपने में देखी है जै धन्तेरस या दिवाली वाले दिन इसे आपने सपने में देख लिया है तो बहुत अच्छा ये संकेत है क्योंकि धन्तेरस या दिवाली के दिन जाडू दिखना काफी अच्छा और शुब माना जाता है वैसे तो सपने में जाडू दिखना शुब नहीं होता है अगर ऐसा सपना आपको आता है कभी भी तो ये सपना आपको तुलसी माता को या फिर गव माता को सुना देना चाहिए ताकि इसका बुरा प्रभाव टल जाए लेकिन वहीं अगर ये सपना दिपावली या फिर धनतेरस के दिन आपको आता है तो घबराये नहीं क्योंकि ये सपना बहु महीने या उससे भी जादा इस्तमाल हो चुका है लेकिन अभी भी आपको ऐसा लग रहा है कि आपका जाडू बिलकुल ठीक है फिर भी दोस्तों आप उसे फेक दीजिए क्योंकि धंतेरस के दिन नई जाडू लाने की विशेश परंपरा मानी जाती है विशेश लाब माना जा क्योंकि इस दिन अगर आप पुरानी जाडू फेकेंगे तो नेगिटिव एनरजी आपके घर से दूर जाएगी तो धंतेरस के दिन आप जाडू जरूर लाएं और पुरानी जाडू इस दिन घर से बाहर निकाल दें और अगर आपने धंतेरस पर ऐसा नहीं किया तो दिव के दिन अपनी जाडू बदल दे पुरानी घर से बाहर निकाल दे और नई को इस्तमाल में लें फिर देखें कैसे लाब होता है आपके जीवन में आपकी लाइफ में कैसे खुशियां बरसती हैं दोस्तों खुले आसमान के नीचे जाडू नहीं रखना चाहिए बहुत से ल दिशा है तो आप घर में उत्तर और पश्चिम की दिशा में जाडू रखने की विवस्था करें चलिए अब आपको बता दें कि धंतेरस के दिन रात को सोने से पहले जाडू के नीचे आपको क्या रखना है और अगर धंतेरस के दिन आप ये मोका चूक जाएं तो दिवाल की रात मा लक्षमी का घर में प्रवेश हो उसके लिए ये प्रियोग आप करें एक चांदी का सिक्का आपको जाडू के नीचे रखना है रात को सोने से पहले तो रात सोने से पहले जाडू के नीचे एक चांदी का सिक्का जरूर रख दें अगर नहीं है तो एक रुपे का सिक्का भी आप रख सकते हैं तो रख कर सो जाईए फिर अगले दिन जब आप उठेंगे तो देखेंगे कि कैसे जीवन में चमतकार होता है क्योंकि जाडू में नेगेटिव एनरजी रहती है और ये सिक्का इस नेगेटिव एनरजी को सोक लेता है बाद में अगले दिन आप इसे साफ करके गंगा जल छिड़क कर स्वच कर लें और मा लक्ष्मी के चर्णों में रख कर इसकी पूजा करें इससे घर की सारी नेगेटिविटी मा लक्ष्मी दूर करेंगी और अब जब आपने ये एक रुपे का सिक्का या चांदी का सिक्का स्वच कर लिया है और मा लक्ष्मी का आशिरवाद इसे मिल गया है तो इसे आप अपने धन रखने की स्थान पर रखें और अगली दिपावली या धनतेरस पर इसी कार्या को आप दुबारा कर सकते हैं ताकि इस सिक्के से आपके घर की बरकत हमेशा हमेशा के लिए बनी रहे इसके अलावा आप इ रुपके से जाडू के नीचे दबा देनी हैं याद रखें ऐसा करते हुए आपको ना कोई रोके ना कोई टोके यकीन मानिये मा लक्ष्मी जी स्थाई रूप से आपके घर में वास करेगी और घर में कभी भी धनकी कमी नहीं होगी तो दोस्तों आपको दिपावली की रात सोने से पहले जाडू के नीचे दो इलाइची रोंग दबा के रख देना है और अगले दिन इलाइची और लोंग को घर से बाहर फैक दे ये बहुत ही बढ़िया उपाय है घर की नकरातमता को भगाने का तो दोस्तों अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में इसे जादा से जादा शेयर करें आगे भी इसी प्रकार के वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें कमेंट बोक्स में जैमा लक्ष्मी आवश्य से लिख दी दिये जल्द मुलाकात ह आप से किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद